नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर MAHIPAL Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा konark के सूर्य मंदिर के बारे में। 118 साल बाद इसमें एक मेजर रेनोवेशन होने वाला है, जिससे जो मंदिर का मेन बिल्डिंग है उसके अंदर जमा करे गए सैंड को, मिट्टी को बाहर निकाला जाएगा। ये मिट्टी 118 साल पहले ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर फिल करी थी ताकि मंदिर स्टेबल रहे। तो ये पूरा मामला क्या है, मंदिर का इतिहास क्या है, इसको हम जानेंगे इस lecture में। आगे बढ़ें उससे पहले Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे टेलीग्राम चैनल्स पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ्स आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे। Unacademy कॉम्बैट में जो रविवार को होने वाला है उसमें हिस्ट्री के क्वेश्चंस मेरे द्वारा बनाए गए हैं, इन्हें जरूर अटेम्प्ट कीजिए। आप यहाँ पर अच्छा स्कोर लाकर स्कॉलरशिप भी जीत सकते हैं। इसका लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। मिडिवल हिस्ट्री का कोर्स 1 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है on Pathfinder YouTube channel, so do watch those lectures as well. देखिए, कोणार्क सूर्य मंदिर को बनाया किसने था, तो इसको लेकर जो पौराणिक कथाएं हैं उनमें यह बताया जाता है कि भगवान श्री कृष्ण के जो बेटे थे सांब, उन्हें एक श्राप मिला था कोढ़ का। उसके बाद उन्होंने 12 साल तक सूर्य की उपासना करी। तपस्या के पश्चात जब वो ठीक हो जाते हैं तब वो सूर्य भगवान के लिए एक मंदिर बनाने का प्रण करते हैं और इसलिए ये सूर्य मंदिर इन्होंने यहाँ बनवाया। अगर हम हिस्टोरिकल फैक्ट्स को देखें तो ट्वेल्थ और थर्टीन सेंचुरी में उड़ीसा में ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी का शासन था और इन्हीं गंगा डायनेस्टी के रूलर्स ने ये मंदिर बनवाया था। 1238 से 1250 यानी कि 13वीं सदी के मध्य में ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के राजा नरसिम्हदेव द फर्स्ट ने इस मंदिर को बनवाया। इसके बारे में हमें जानकारी कहां से मिलती है, तो केंडुली कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन में ये बात साफ तौर पर लिखी गई है कि नरसिम्हदेव ने ये मंदिर बनवाया। 1384 का ये कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है। उसके अलावा इस समय काल के जो दूसरी किताबें या टेक्स्ट हैं वो भी इस फैक्ट को अटेस्ट करते हैं। तो ये मंदिर लगभग 700 साल पुराना है और इसको पूरा कराकर यहाँ पर पूजा अर्चना शुरू करी गई थी। ये मंदिर टिपिकल ओडिशा के मंदिरों के आर्किटेक्चर की स्टाइल में बना हुआ है, ना ही नॉर्थ इंडियन ना ही साउथ इंडियन स्टाइल। तो ओडिशा की मंदिरों की स्टाइल काफी अलग है, इसे हम आर्ट एंड आर्किटेक्चर में पढ़ते भी हैं। तो यहाँ पर मंदिर में एक मेन विमान वाला जो ये पोर्शन है ये आज आपको नहीं देखने को मिलेगा, इट हैज कोलैप्स्ड, ये टूट चुका है, गिर चुका है। लेकिन जो ये वाला हिस्सा है इसे कहते हैं jagmohan. तो jagmohan is like an assembly hall. तो ये असेंबली हॉल वाला पोर्शन आज आपको मंदिरों, मंदिर के फोटोज में देखने को मिलता है। तो ये वाली जो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है दिस इज द jagmohan, और उसके आगे ये वाला जो नट मंडप है ये भी आपको देखने को मिलता है। तो इस jagmohan के आसपास कई सालों से यहाँ रेनोवेशन का काम चल रहा है। तो अब आप इमेजिन कीजिए ये बिल्डिंग इतनी बड़ी है और ये वाला कितना ऊंचा होगा विमान। So it was suppose to be more than 250 feet high, 250 feet से भी ज्यादा ऊंची बिल्डिंग ये आज से 700 साल पहले बनाई गई थी। तो ये मंदिर का पूरा कॉम्प्लेक्स है, उसकी एक ड्राइंग है। एक्चुअली में आज मंदिर में ये वाला स्ट्रक्चर टूट चुका है, आसपास के भी कई स्ट्रक्चर्स डैमेज हो चुके हैं। मेनली अब ये वाला jagmohan ही दिखता है। तो मंदिर के विभिन्न हिस्सों का नाम ध्यान में रखिएगा, नट मंडप या डांस हॉल, jagmohan यानी कि असेंबली हॉल, रेखा देवल सैंक्टम। तो रेखा देवल jagmohan कॉम्प्लेक्स जो है ये वो चैरियट बनाता है। आपने अक्सर सुना होगा कि konark का सूर्य मंदिर जो एक रथ के शेप में है, तो वो चैरियट जो है ये वाला कॉम्प्लेक्स बनाता है। ये वाला पोर्शन जो है ये एक रथ के रूप में बनाया गया है, इसके चारों तरफ पहिए बने हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि इसे रथ के समान घोड़ों से खींचा जा रहा है। तो सूर्य देवता के जो घोड़े हैं वो इसे खींच रहे हैं। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना कि ये कोई भगवान की मूर्ति नहीं है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। मंदिर सूर्य देवता के को अर्पण है, लेकिन सूर्य भगवान की कोई मूर्ति यहाँ पर नहीं रखी गई थी। और जो अभी हमको देखने को मिलता है वो पोर्शन कौन सा है, jagmohan, ये आपको ध्यान में ध्यान में रखना है। तो मंदिर की स्टाइल जो है वो कलिंग स्टाइल है। कोण आर्क शब्द का मतलब यही होता है, कोण यानी कि एक कॉर्नर और अर्क यानी कि सूर्य भगवान, तो konark शब्द भी वहीं से आया है। konark की लोकेशन क्या है, I think आप सभी को पता ही होगी वैसे तो। ओडिशा राज्य में पुरी शहर का जो नाम है वहां से लगभग 30-40 किलोमीटर की दूरी पर konark स्थित है। तो konark मंदिर जो है इसमें सूर्य भगवान की बहुत शानदार इमेजेस बनी हुई हैं तीन तरह से। मंदिर का आर्किटेक्चर इस प्रकार से बना हुआ है कि सूर्य की किरणें इसके ऊपर एक बहुत ही शानदार प्रभाव डालती हैं, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जब वो जाती हैं किरणें, तो ये काफी अच्छा आर्किटेक्चर मंदिर है जिसमें प्रॉपर सूर्य की किरणों को ध्यान में रखते हुए आज से 700 साल पहले इसे बनाया गया था। तो यहाँ पर कई लोग आते हैं इसे देखने के लिए, पिलग्रिम्स जो लोग यहाँ दर्शन के लिए आते हैं, कई लोग टूरिस्ट की तरह आते हैं, हिस्ट्री टूरिस्ट आते हैं। तो ये ओडिशा के कई इंपॉर्टेंट मंदिरों में से एक है। मंदिर की बाहरी दीवारों पर बहुत शानदार कलाकृतियां हैं, जिनमें से एक ये वाला पहिया है, चैरियट का पहिया, रथ का पहिया, ये हमारे 10 रुपए के नोट पर भी आपको देखने को मिलेगा। अब ये मंदिर टूटा कैसे, तो इसको लेकर कई सारी थियरीज हैं। एग्जैक्टली मंदिर के टूटने के बारे में कोई हिस्टोरिकल टेक्स्ट क्लियरली मेंशन नहीं करता है। दो कॉमन थियरीज हैं। पहली ये कि जो इस्लामिक आक्रमण होते हैं 14 से 16 सेंचुरी के बीच में, उन आक्रमणों में उड़ीसा का ये मंदिर डैमेज हो जाता है और गिर जाता है, विमान वाला हिस्सा। और दूसरा रीजन ये है कि मिट्टी जो है, क्योंकि वो समुद्र के किनारे स्थित है, तो मिट्टी के अंदर यहाँ पर अच्छी स्टेबिलिटी नहीं थी, सॉइल इनकॉम्पैटिबल था और पत्थरों के कारण ज्यादा लोड पड़ने लग गया मिट्टी में, तो अल्टीमेटली वो स्ट्रक्चर गिर के टूट जाता है। तो ये दो रीजंस या दो बड़ी थियरीज बताई जाती हैं। एक बड़ा हिस्सा तो 1837 में भी टूटा था, जो पीछे के विमान का साइड वाला पोर्शन है वो 1837 में उसे तो डॉक्यूमेंट किया था ब्रिटिशर्स ने। I think इसे यहाँ आप देख भी सकते हैं। तो अब केवल jagmohan स्ट्रक्चर यहाँ पर फुल्ली इंटैक्ट है। अब इस बचे हुए jagmohan हिस्से को सुरक्षित रखने के लिए तत्कालीन ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने एक निर्णय लिया। 1903 में जो यहाँ पर उड़ीसा के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, उनके आदेश अनुसार jagmohan को मिट्टी से पूरी तरह भर दिया गया। जी हाँ, इन्होंने इस पूरे स्ट्रक्चर को मिट्टी से भर दिया। किस तरह से? इन्होंने क्या करा कि ये जो पूरा स्ट्रक्चर है इसमें ऊपर से एक यहाँ पर छेद किया और इस इससे पूरा मिट्टी अंदर डाल दी और मिट्टी से इसे पूरा भर के सील कर दिया गया। तो ये उसके पहले की एक पेंटिंग है। तो अंदर से jagmohan कुछ इस प्रकार का नजर आता था। इसमें भी काफी सारा डैमेज हो रखा था, बड़े-बड़े क्रैक्स थे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है इस पेंटिंग में कि कुछ लोग यहाँ पर एक्सप्लोर कर रहे हैं इस स्ट्रक्चर को। तो इन्होंने इसके अंदर ऊपर से मिट्टी डालकर यहाँ से पूरी तरह से इसे भर दिया। लेकिन अब एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि जो ये मिट्टी अंदर डाली गई ये इन क्रैक्स को बढ़ा रही है, तो अब ये स्ट्रक्चर और ज्यादा रिस्क पर है। 118 साल हो चुके हैं इस, इस मिट्टी को अंदर डाले हुए। तो पिछले कुछ सालों से यहाँ पर सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा एक स्टडी करी गई। सीबीआरआई की स्टडी के अनुसार अंग्रेजों ने जो मिट्टी भरी थी टॉप तक, अब वो 17 फीट नीचे जा चुकी है, क्योंकि मिट्टी धीरे धीरे बैठ जाती है, नीचे दब जाती है। तो अब वो 118 सालों में 17 फीट का गैप आ चुका है। तो या तो इस गैप को भरना पड़ेगा या फिर पूरी मिट्टी बाहर निकालकर मंदिर को अच्छे से रिस्टोर करना होगा। कुल मिलाकर कुछ ना कुछ करना जरूरी है, वरना ये स्ट्रक्चर ज्यादा समय तक स्टेबल नहीं रहेगा। अब ज्यादा समय का मतलब ये नहीं होता कि आज या कल में डैमेज हो जाएगा, लेकिन मंदिरों के रिलेशन में या पुरानी बिल्डिंग्स के रिलेशन में हम देखते हैं लंबा समय, 50 साल, 100 साल, 200 साल। तो अल्टीमेटली अभी मंदिर का स्ट्रक्चर रिस्क पर है, तो इसके लिए कुछ करना जरूरी है। तो ये इनके दो सजेशंस हैं, या तो पूरी फ्रेश मिट्टी भर के ये गैप खत्म कर दो या पूरी मिट्टी हटाकर फिर से इसे रिस्टोर कर दिया जाए। अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिसके अधीन ये मंदिर आता है, क्योंकि ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है 1984 से, तो इसका ये मानना है कि इसको हम कंजर्व करेंगे। और ASI की एक प्रॉपर कंजर्वेशन पॉलिसी है, इन्होंने एक राष्ट्रीय पॉलिसी जारी करी थी 2014 में, इस तरह के पुराने स्ट्रक्चर्स को कैसे सुरक्षित रखा जाए, उन्हें कैसे कंजर्व किया जाए। इस पॉलिसी के तहत ये लिखा हुआ है कि कोई भी पुराना मॉन्यूमेंट या आर्कियोलॉजिकल साइट में मिनिमम हस्तक्षेप करना चाहिए, minimum intervention so as to maintain its authenticity and integrity. तो ज्यादा बदलाव नहीं करने हैं जितना आवश्यक है। अगर कोई स्ट्रक्चरल डैमेज का ही खतरा है तो हस्तक्षेप करो, वरना कोई हस्तक्षेप करने की आवश्यकता नहीं है, पुराने चीजों को वैसे ही रखने की जरूरत है। हालांकि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ASI ने बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स को रिस्टोर किया है। प्राइम एग्जांपल्स मैं आपको बताता हूं, एक तो रानी की वाव, तो रानी की वाव जिसके फोटोज आपने अक्सर देखे होंगे, ये भी एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो ये पूरी मिट्टी में दबी हुई थी, आजादी के बाद इसको एक्सकेवेट किया गया है, यहाँ से सारी मिट्टी बाहर निकाली गई है। इसके कारण कुछ डैमेजेस भी हुए थे, यहाँ पर पिलर्स जो हैं इनकी स्टेबिलिटी कमजोर हो गई थी, लेकिन ASI ने उसे फिर से ठीक कर दिया। तो ये पूरी रानी की वाव जमीन के नीचे दबी हुई थी, इसे एक्सकेवेट करा गया है, यहाँ से मिट्टी बाहर निकाली गई है। हुमायूं का मकबरा, ये भी बहुत डैमेज था, इसे भी ASI ने पिछले कुछ सालों में अच्छे से रिस्टोर किया है। अजंता केव्स, ये भी पूरी तरह से जंगल में दबी हुई थी, मिट्टी से भरी हुई थी, इनको भी धीरे धीरे एक्सकेवेट किया गया है। इनफैक्ट ये काम अभी भी ऑनगोइंग है, 100 साल से चल रहा है और अभी भी धीरे धीरे कुछ ना कुछ काम यहाँ पर चलता जा रहा है। अब konark के सूर्य मंदिर को रिस्टोर करने की चर्चा पिछले कई सालों से चल रही है। रिसेंटली ASI ने अपने स्तर पर एक 4 मेंबर की नई कमेटी बनाई है जो फिर से स्टडी करेगी। तो देखो, सीबीआरआई ने तो अपना प्लान सामने रख दिया, ASI फिर से एक कमेटी बनाकर इसको स्टडी कर रहा है और क्या सेफ तरीका है, बेस्ट तरीका है, वो जानने की कोशिश करी जाएगी। प्रिलिमिनरी प्रपोजल जो अभी सामने आया है ASI के द्वारा वो ये है कि एक नई विंडो बनाई जाए, 6 बाय 6 फीट की एक विंडो बनाई जाएगी और उससे मंदिर के इंटीरियर में जाया जाएगा और वहां जाकर ये देखा जाएगा कि सैंड के कारण, मिट्टी के कारण क्या वो क्रैक्स बढ़ रहे हैं। अगर हाँ तो फिर उस मिट्टी को बाहर निकाला जाए, नहीं तो उसी विंडो के थ्रू ये सैंड को पूरा टॉप अप कर दिया जाएगा, जो 17 फीट का गैप आ चुका है उस गैप को भर दिया जाएगा। तो जो भी है, कार्रवाई शुरू हो चुकी है और जल्द ही ये काम स्टार्ट होने वाला है। आईआईटी मद्रास भी इस पूरे प्रोजेक्ट में हेल्प कर रहा है। तो जैसे ही ये काम स्टार्ट होगा, कंप्लीट होगा, आपको मैं बिल्कुल इसकी जानकारी दूंगा। तो हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, current affairs point of view से, मंदिर के बारे में बेसिक जानकारी, किस डायनेस्टी ने बनाया, क्या प्रॉब्लम्स हैं, ब्रिटिश ने क्या किया, ये सभी पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। I hope आपको lecture अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में अपना फीडबैक दें। मेरा पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री का कोर्स प्लस प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट हो चुका है, इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं नीचे लिंक पे क्लिक करके। Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म ज्वाइन करने के फायदे ये हैं कि आप देश के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ सकते हैं। प्लस या आइकॉनिक कोई भी सब्सक्रिप्शन अवेल कर लीजिए, आप टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त करेंगे अगर MAHIPAL कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ अवेलेबल हैं। हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, so do join these new batches. आज शाम एक अनाउंसमेंट होने वाला है, wait for that. EMI option पर सभी कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। हमारी दो फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका फायदा जरूर उठाइए और कॉम्बैट को अटेम्प्ट कीजिए ग्यारह बजे रविवार को। Thank you very much, have a great day.